जब भी मैं कुछ ठंडा या गर्म खाती हूँ, तभी मेरे दांतों में जोर से झंझनाहट होती है। अब मैं इसका क्या इलाज करूँ? चलिए डॉक्टर से पूछते हैं। Hello everyone, my name is Shweta Sharma और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, अगर कुछ भी ठंडा या गर्म खाते या पीते वक्त आपके दांतों में झंझनाहट होती है यानी सेंसिटिविटी होती है तो ये वीडियो आपके लिए बिल्कुल सही है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि सेंसिटिविटी के यानी कि झंझनाहट होने के क्या क्या रीजंस हो सकते हैं, क्या क्या कारण हो सकते हैं और उसके अलावा इनके घरेलू इलाज यानी कि होम रेमेडीज आप क्या क्या अपना सकते हैं और अगर होम रेमेडी से भी काम नहीं चलता है तो Dental इलाज इनके लिए क्या क्या किया जाता है। पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को नीचे सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम रीजंस की बात कर लेते हैं, यानी कि दांतों में झंझनाहट होने के क्या-क्या कारण हो सकते हैं, जिसका सबसे पहला और बहुत इंपॉर्टेंट रीजन होता है जोर से ब्रश करना। जी बिल्कुल, बहुत सारे लोगों का ये मानना होता है कि जितना हम जोर जोर से ब्रश करेंगे उतने ही हमारे दांत बिल्कुल चमक उठेंगे, जो कि बिल्कुल गलत है, क्योंकि हमारा ब्रश करने का एक ही मोटिव होता है, एक ही उद्देश्य होता है कि जो भी फूड पार्टिकल्स हमारे टीथ की सरफेसेस पे हैं उनको क्लीन करना। तो इसलिए जोर से ब्रश करने का कोई भी फायदा नहीं होता है, आपको बिल्कुल सॉफ्टली ब्रश करनी है। और दूसरी बात, जोर से ब्रश करने से हमारे दांतों की सबसे ऊपर वाली जो लेयर होती है इनेमल, वो हट जाती है, जिसके हटने की वजह से उसके नीचे की जो लेयर होती है वो डेंटिन होती है, वो एक्सपोज हो जाती है, जिसकी वजह से हमें ठंडा या गर्म लगता है। तो इसलिए सबसे पहले आपको ये आदत सुधारनी पड़ेगी। अगर आप जोर जोर से ब्रश करते हैं तो वो ना करके आप बिल्कुल सॉफ्टली ब्रश कीजिए। और इसी के साथ एक और इम्पोर्टेंट बात है कि बहुत सारे लोगों की जो ब्रश का टेक्सचर होता है वो हार्ड होता है, तो आपको सबसे पहले आपकी ब्रश ही बदलनी पड़ेगी। मार्केट में जाइए और जो सॉफ्ट ब्रश होंगी उनको आप खरीद के लेके आइए। इसके अलावा एक और रीजन होता है जो हम लो पीएच की ड्रिंक्स लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल कोक हो गई, विनेगर, लेमन जूस या फिर नॉर्मल जूसेस भी, क्योंकि उनका पीएच बहुत ही कम होता है यानी कि वो एसिडिक होते हैं। और ये बात मैं हर बार बताती हूँ कि जो हमारे दांतों की सबसे ऊपर वाली लेयर होती है जिसे हम इनेमल कहते हैं, वो बेसिक नेचर की होती है। तो कुछ भी हम एसिडिक चीजें लेंगे वो बेसिक जो हमारी इनेमल होती है बेसिक नेचर की, उसको खराब करते हैं, जिसकी वजह से हमें सेंसिटिविटी होती है। तो इसलिए जब भी आप कोई भी एसिडिक चीज खाते हैं या पीते हैं उसके बाद कुर्ला करना बहुत जरूरी है, यानी कि माउथ रिंस कीजिए, या फिर आप जो भी सॉफ्ट ड्रिंक्स लेते हैं उनको आप स्ट्रॉ की हेल्प से पी सकते हैं। और नेक्स्ट रीजन हो सकता है दांतों में कैविटी, यानी कि जो लोग ब्रश अच्छे से नहीं करते हैं तो फिर उनके दांतों में जो कैविटीज हो जाती हैं उनकी वजह से भी ठंडा या गर्म आपको लग सकता है। एक और इम्पोर्टेंट रीजन यहाँ पे आ जाता है जिसे हम कहते हैं ब्रुक्सिज्म, यानी कि कुछ लोग जिन्हें गुस्सा बहुत ज्यादा आता है या फिर जो गेम्स बहुत खेलते हैं जैसे पबजी वगैरह हो गया, तो उस टाइम पे क्या होता है उनके दोनों ऊपर और नीचे वाले जो जोज हैं वो एक दूसरे के साथ ग्राइंडिंग करते रहते हैं, यानी कि ऐसे कुछ भी आप ले सकते हैं, यानी कि ऊपर और नीचे वाले दांत बहुत ज्यादा घिस जाते हैं, जिसकी वजह से दांतों में सेंसिटिविटी हो जाती है। और जिन लोगों का ब्रश करने का तरीका सही नहीं होता है, जो लोग सिंपल ऐसे घिस घिस के ब्रश करते हैं, उनके दांत बिल्कुल आप यहाँ पे इस फोटो में देख सकते हैं ऐसे घिस जाते हैं, जिनकी वजह से भी उनमें सेंसिटिविटी शुरू हो जाती है। तो वन बाय वन हम इनकी होम रेमेडीज देख लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल ब्रश आपको सॉफ्ट लेनी है। सेकंड बात, आपको ब्रश बिल्कुल सॉफ्टली करनी है, कोई भी जोर जबरदस्ती आपको ब्रश के साथ नहीं करनी है। और तीसरी बात है, आपकी ब्रशिंग टेक्निक सही होनी चाहिए, ऑलराइट, जिसकी वजह से जो फोटो में दिखा है ऐसा नहीं होगा। इसके अलावा आप गवावा यानी कि अमरूद के पत्ते लेके उनको पानी में उबालिए, जिससे काढ़ा बनेगा, उस काढ़े से आप माउथ रिंस कीजिए यानी कि कुरला कीजिए। ये भी आपकी सेंसिटिविटी में काफी इफेक्टिव होता है। और जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, जो भी ड्रिंक्स आप पियेंगे वो आप स्ट्रॉ की हेल्प से पीजिए, या फिर अगर नॉर्मली आप सिप सिप करके पी रहे हैं तो हर एक ड्रिंक के बाद आपको नॉर्मल पानी से माउथ रिंस जरूर करना है, ताकि जो एसिडिक ड्रिंक्स है वो आपके दांतों से ज्यादा देर तक कॉन्टेक्ट में ना रहे। और अगर आपकी टीथ ग्राइंडिंग की आदत है, आप कभी भी नोट करना, कोई गेम खेल रहे हो या फिर सोते टाइम, या फिर आप किसी फैमिली मेंबर को कह के सो सकते हैं कि जब मैं सो जाऊं आप मुझे नोटिस करना कि कहीं मैं ग्राइंडिंग की मूवमेंट तो नहीं हो रही है मेरे दांतों में, ठीक है। और इन केस अगर ये प्रॉब्लम आपको है तो आप डेंटिस्ट के पास जा सकते हैं, आपको नाइट गार्ड्स दिए जाएंगे जो आपके दांतों को कवर करते हैं, जिसकी वजह से आपके दांत घिसेंगे नहीं। और अगर आपके दांतों में कैविटी है तो वो कैविटी आपको फिल करवानी ही पड़ेगी, अदरवाइज सेंसिटिविटी नहीं रुकेगी। और इसी के साथ जो मैंने आपको यहाँ पे बताया था, जब आप जोर जोर से ऐसे ब्रश करते हैं तो ये जो कंडीशन हो जाते हैं इसे हम एब्रेजन कहते हैं। इसका भी ट्रीटमेंट Dental क्लिनिक पे ही होगा। आपको बेसिकली दांतों के कलर का ही मसाला भरा जाएगा, जिसके बाद आपके दांतों की सेंसिटिविटी खत्म हो जाएगी। इसके अलावा मैं कुछ टूथपेस्ट आपको बता देती हूँ जो मेडिकेटेड टूथपेस्ट होते हैं, जिनकी हेल्प से आपको सेंसिटिविटी में काफी रिलीफ मिलेगा। पर उससे पहले मैं आपको ये जरूर बताना चाहूंगी कि ये मेडिकेटेड टूथपेस्ट होते हैं, यानी कि इनमें दवाइयां होती हैं, तो आप इनको लंबे समय तक यूज मत कीजिएगा। कम से कम दो या चार हफ्ते तक आप इन टूथपेस्ट को यूज कीजिए। उसके बाद जो आपकी नॉर्मल टूथपेस्ट होगी, जो भी आप यूज करते हैं डेली यूज में, वो आप यूज कर सकते हैं। तो इन टूथपेस्ट के आप नाम देख सकते हैं, Colgate sensitive pro relief, Shine M, Thermosil या फिर सेंसोडाइन रिलीफ। तो इन सब में से कोई भी एक टूथपेस्ट आप यूज कर सकते हैं और उसके बाद अपने नॉर्मल टूथपेस्ट पे स्विच कर सकते हैं। So yes, this is all about today's video. I hope आप सभी को पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी तो नीचे लाइक जरूर कीजिएगा। उसी के साथ चैनल को नीचे सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दे ताकि आने वाली हर नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। ऑलराइट, तो अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, अपना ख्याल रखिए एंड गुड लक।